हमने माननीय मुख्यमंत्री जी को एक पत्र के माध्यम से ये शिकायत की है कि रामपुर में एक बिल्डिंग हुआ करती थी जिसमें मुर्तज़ा स्कूल और शिक्षा विभाग का एक कार्यालय हुआ करता था। इस कार्यालय को, सरकारी कार्यालय को आज़म खान ने अपनी समाजवादी पार्टी की पहली सरकार में अपने नाम और पार्टी के पद नाम से इस कार्यालय को पहले अलॉट करवाया। और अलॉट करवाने के बाद 2009 में जब इनको समाजवादी पार्टी से निकाला गया तो इनको इस बात का एहसास हुआ कि अगर ये कार्यालय पार्टी के नाम रहेगा तो इसमें मेरा कब्जा नहीं रह पाएगा। इन्होंने 2012 में समाजवादी पार्टी की सरकार बनने के बाद वो उस अलॉटमेंट को दोबारा से करवाया और वो जौहर ट्रस्ट के नाम से करवाया। समाजवादी पार्टी का नाम इन्होंने वहाँ से हटा दिया, क्योंकि ये जानते थे कि कल को अगर फिर पार्टी से निकाला अगर जाएगा तो उस पर उनका कब्जा वहाँ नहीं रह पाएगा।
तो बीजेपी विधायक ने आज़म खान पर कई गंभीर आरोप लगाए। आरोप ये भी है कि आज़म खान ने नियमों को ताक पर रखकर उनकी धज्जियाँ उड़ाई। इसके साथ ही बीजेपी विधायक आकाश सक्सेना ने मांग की कि सरकारी ज़मीन पर कब्जा करने के बाद सरकार को जो नुकसान हुआ है, उसकी भरपाई आज़म खान से ही की जाए और इसके साथ ही दोबारा से उस जगह पर स्कूल संचालित किया जाए।
उस जौहर ट्रस्ट के नाम जब ये कार्यालय खुला तो उसमें लीज में साफ साफ लिखा हुआ था कि कोई भी पॉलिटिकल एक्टिविटीज वहाँ नहीं होंगी। आज़म खान ने सारे नियमों को ताक पर रखते हुए वहाँ उस कार्यालय में पॉलिटिकल एक्टिविटीज भी की और उसके अलावा जौहर के अलावा जो काम हुए जा, जो किए जा सकते थे वो वहाँ पर वो काम किए। आज हमारी मांग है कि इस पूरे विषय की गंभीरता से जाँच कर कर इसकी लीज को खत्म किया जाए और यहाँ जो इसका जो इसमें सरकार का नुकसान हुआ है उसकी भरपाई आज़म खान से ही की जाए। जहाँ तक बात पॉलिटिकल कार्यालय की है, जब 2009 में ये समाजवादी पार्टी में नहीं थे, वहाँ से समाजवादी पार्टी का झंडा इन्होंने उतार दिया था। आगे भी आगे भी स्थिति अगर कभी इनकी बनती है कि कोई किसी और पार्टी में जाते हैं या अगर अपनी कोई नई पार्टी बनाते हैं तो वहाँ उन्हीं का ही कब्जा चाहते हैं कि वहाँ पर कब्जा इनका व्यक्तिगत कब्जा रहे। हमारी मांग है कि इस लीज को निरस्त कर कर इसको सरकार वापस ले और इसमें दोबारा से जो बच्चे पढ़ते थे जहाँ, जो रामपुर का एक बहुत अच्छा स्कूल हुआ करता था, वो वापस उसको स्थापित किया जाना।